जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel stock market for beginners. और आज हम बात करने वाले हैं राइट इश्यूज के ऊपर। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और फिर बात करेंगे रिलायंस के Rights Issue के बारे में कि आप लोगों को उसके साथ क्या करना चाहिए। तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहली बात सर, Rights Issue क्या होता है? It's just like आप लोग मेरे एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हैं और मैं सर नया कोर्स कोई लॉन्च कर रहा हूं और आप, आप मेरे पास आए, कहते हैं सर हमें भी वो कोर्स लेना है। मैंने बोला ठीक है वो कोर्स आप ले सकते हो, लेकिन आपने फिर उसके बाद क्या बोला, सर डिस्काउंट दो ना, हम तो आपके एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हैं, हमने तो आपके ऊपर विश्वास दिखाया, हमने तो आपके ऊपर तब विश्वास दिखाया था जब किसी ने आपके ऊपर विश्वास नहीं दिखाया था। तो मैंने बोला बात तो सही कह रहा है ये लड़का या लड़की एज the case में भी, और मैंने आप लोगों को वही कोर्स जो है वो डिस्काउंट पे ऑफर कर दिया। Now this is the simplest example of right issue. जो लोग पहले से मेरी टीम में हैं, मैं उन्हें ही और बेनिफिट ऑफर कर रहा हूं, उन्हें ही अपने और एसेट्स ऑफर कर रहा हूं, कम प्राइस पे ऑफर कर रहा हूं। अब बात करते हैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक कंपनी Rights Issue क्यों लाती है? ऑब्वियसली उसे पैसों की जरूरत है। वो अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से पूछती है मैं दोबारा से शेयर्स लाने जा रही हूं, क्या आप लोग खरीदना पसंद करेंगे, और एक रेशियो बता देती है। अब एज अ शेयर होल्डर आप क्वेश्चन पूछते हो हम क्यों खरीदे आपसे, हम तो मार्केट से खरीद लेंगे। तो कंपनी आपको बोलती है, जो मैंने बोला था कि आप अगर मेरा दूसरा कोर्स खरीदते हैं तो आपको डिस्काउंट पे मिलेगा, तो कंपनी भी यही बोलती है कि सर अगर आप हमारे शेयर्स खरीदते हैं तो आपको डिस्काउंट पे मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल अभी ये कंपनी का शेयर जो है मार्केट में एक हजार रुपए पे चल रहा है। अब कंपनी जो है Rights Issue ला रही है, अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को पूछ रही है क्या तुम लेना चाहते हो? आप वो बोलेंगे हाँ सर हम लेना चाहते हैं। अब कंपनी बोलेगी आठ सौ रुपए, सिर्फ आठ सौ रुपए। तो मार्केट में कितने का था? हजार रुपए का। आपको कितना मिल रहा है? आठ सौ रुपए का। आपके लिए फायदे की बात है, अगर आपको कंपनी के फंडामेंटल्स पे, कंपनी की मैनेजमेंट पे विश्वास है, आपको सर कंपनी के सारे पैरामीटर्स आप लोग चेक कर चुके हैं जो हम लोग Value Investing कोर्स में सिखाते हैं, तो डेफिनेटली आपको उस Rights Issue को जो है एक्सरसाइज कर लेना चाहिए, राइट। अच्छा, अब जरा Rights Issue के बारे में कुछ और बातें कर लेते हैं। पहले तो इस वर्ड को समझते हैं, right issue, right, right shares. What is this right? Right यहां पे पता है क्या है? हक, साडा हक एथे रख, साडा राइट एथे रख। अब इसका मतलब समझिए, ये आपका राइट है, आपकी ऑब्लिगेशन नहीं है। मैं कोर्स का एग्जांपल लूं, अगर सर मैंने नया कोर्स लॉन्च किया और आप, मैं आपको ये थोड़ा ना बोल सकता हूं कि आपको नया कोर्स लेना ही लेना है, आपका राइट है, आप लेना चाहते हो तो आपके लिए मैं डिस्काउंटेड ऑफर निकाल रहा हूं, उस पर ले लो। ऐसी सर राइट शेयर्स हैं। एक कंपनी आपको ये थोड़ा ना बोल सकती है कि आपके पास रिलायंस का एक शेयर है तो आपको पंद्रह लेने ही लेने हैं, नहीं लेने जी, नहीं ले सकता, मेरी मर्जी। तो पंद्रह लेने ही लेने नहीं है, पंद्रह का आपके पास राइट है। राइट बोले तो हक है, ऑब्लिगेशन नहीं है, आपकी मर्जी है, आपके ऊपर कुछ थोपा नहीं जाएगा। इसलिए इसे क्या बोलते हैं गाइज? राइट शेयर्स। ओके, अब सुनिए, आपको अब ये राइट शेयर्स आते कैसे हैं आपके पास? वेरी सिंपल सर, कंपनी आपको कम्युनिकेट करेगी ईमेल के थ्रू या राइट, राइट शेयर के लिए आपको एक लेटर ऑफ राइट आएगा। उस लेटर ऑफ राइट में लिखा होगा कि क्या रहे हो। अब आप उस लेटर को क्या क्या कर सकते हैं। नंबर वन, उस लेटर को आप फाड़ के फेंक सकते हैं, ओम इग्नोराय नमा, काली माता बलि स्वीकार करो, राइट। दूसरी बात, आप उस लेटर को किसी को बेच सकते हैं कि साहब मैं तो नहीं खरीदना चाहता राइट इश्यूज, लेकिन मेरा पड़ोसी है वो खरीदना चाहता है, ले भाई ले ले। एक हजार रुपए का शेयर था मार्केट में, आठ सौ रुपए में आपको मिल रहा था, आपने उसको बेच दिया, आपने उससे पचास रुपए ले लिए।
यस, आपने उसे फिफ्टी रुपीज ले लिए, आप खुश हो गए, वो भी खुश है क्योंकि अब उसे वो शेयर साढ़े आठ सौ रुपए का पड़ने वाला है, जो वैसे उसे कितने का पड़ता, एक हज़ार रुपए का, तो वो भी खुश है। आपको पचास रुपए मिल गए, आप भी खुश हो क्योंकि भाई आपके लिए वो लेटर, आपका, आपका मन नहीं था राइट एक्सरसाइज करने का, आपने उस लेटर को बेच के जो है पैसे कमा लिए। और तीसरी चीज जो आप कर सकते हो सर, खुद अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर सकते हो। आपके पास जितने भी शेयर होंगे उसके अकॉर्डिंगली रेशियो में आप अपने शेयर्स जो है वो बाय कर सकते हो कंपनी से, राइट। अब sir right shares, right issues हमें बाय करने चाहिए नहीं करने चाहिए? सबसे बड़ा question, right issues, right shares जो हमें बाय करने चाहिए नहीं करने चाहिए? राइट शेयर सर हमें बाय करने चाहिए अगर, फिर से वही बोलूंगा, अगर आपको कंपनी का पूरा ज्ञान है, कंपनी के Fundamental Analysis में वो क्वांटिटेटिव एनालिसिस और क्वालिटेटिव एनालिसिस दोनों पे खरी उतरती है, तो डेफिनेटली सर आपको राइट इश्यूज जो है बाय करने चाहिए। सर क्या ये सही समय है राइट इशू लेके आने का? मेरे हिसाब से सर देखिए, टेक्निकली ये समय तो सही नहीं है। हम लोग क्लास ट्वेल्थ की बात करते हैं, क्लास ट्वेल्थ की बिजनेस स्टडीज की किताबों में हम लोग ये बातें पढ़ा करते थे कि आईपीओ इक्विटी कब सही है और डेट कब सही है। इस माहौल में इक्विटी थोड़ा सा सर डामाडोल है। डामाडोल क्यों है? क्योंकि सर जब इकोनॉमी रिसेशन में होती है, जब सर इकोनॉमी में नेगेटिव वाइब्स चल रही होती है, उस समय सर लोग बाग इतने इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। बट भाई आपको क्या बताऊं, ये धीरू भाई अंबानी के बेटे मुकेश अंबानी, तो ये तो भगवान से इनकी एक फोटो ना ऐसे पूछते भगवान कुछ चाहिए तो बता देना, तो इनके तो वो हाल हैं। तो हम सो ये सर हमेशा उल्टी धारा चीर के बहते हैं। So let's hope for the best कि सर इनका राइट इशू जो है अच्छे से सब्सक्राइब होगा। और मेरे क्या ओपिनियन सर रिलायंस के राइट इशू पे, मैं सर अपने ओपिनियन कोई देना नहीं चाहूंगा, मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मेरी सर कुछ और फीलिंग है रिलायंस कंपनी को लेके, वो कभी अगर समय रहा तो जरूर शेयर कर दूंगा, लेकिन अभी के लिए आप लोगों के लिए इतना ही। आई होप मैं आपको राइट इशू जो है पाँच छः मिनट के अंदर समझा पाया और अब आप सर राइट इशू को अच्छी तरह समझते हैं। इसका टैक्स का भी पार्ट है, वो हम अपनी क्लासेस में समझाते हैं। क्लासेस मतलब कोई स्टॉक मार्केट कोर्स में नहीं, जो मैं इनकम टैक्स पढ़ाता हूँ सी वाले स्टूडेंट्स को, उसमें समझाता हूँ। बड़ा इंटरेस्टिंग है, वहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी लेते हैं, राइट। चलिए sir, thank you very much, stay connected, stay है, जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। Bye bye and take care. और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, सबके साथ शेयर करें मित्रों। बाय मित्रों।